नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Astro Gyan पर। दोस्तों आज की हमारी वीडियो का विषय रहेगा Photo Se Vashikaran. जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे कि Photo से कैसे vashikaran किया जाता है। अगर आप किसी लड़की से, किसी स्त्री से, किसी महिला से प्रेम करते हैं और उससे इजहार नहीं कर पा रहे हैं या फिर वो मना कर रही हैं, लेकिन आप उसे दिलो जान से मोहब्बत करते हैं और उसे किसी भी तरीके से पाना चाहते हैं, तो आप उसका Photo Se Vashikaran कर सकते हैं। अगर आपका पति आपके वश में नहीं है, आपकी कोई बात नहीं मानता है, तब भी आप Photo Se Vashikaran करके आप अपने पति को अपने कंट्रोल में कर सकते हैं। या फिर सास ससुर को कंट्रोल में करना है या फिर माता पिता को लव मैरिज के लिए मनाना है, तो आप किसी भी तरीके किसी को भी वश में करने के लिए उनका Photo Se Vashikaran कर सकते हैं। बहुत ही अचूक तो, तरीका है, टोटका है। ये आपको यूट्यूब की किसी भी वीडियो में नहीं मिलने वाला है। अगर आप जानना चाहते हैं कि Photo Se Vashikaran कैसे किया जाता है तो हमारे इस वीडियो को देखिएगा लास्ट तक और ध्यान से सुनिएगा इस टोटके के बारे में, इस तरीके के बारे में, क्योंकि तभी आप अपना पाएंगे इस टोटके को और Photo Se Vashikaran करके अपनी मनोकामना को पूर्ण कर पाएंगे। आपको इसके लिए क्या करना होगा, ध्यान से सुनिएगा ज़रा। आपको रात्रि के बारह बजे किसी एकांत स्थान पर जाकर बैठ जाना है। कोई कमरा हो या फिर बिल्कुल शांत जगह हो जहाँ पर बिल्कुल भी शोरगुल ना हो, वहाँ जाकर आपने बैठ जाना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने एक काले रंग का कपड़ा नीचे बिछा लेना है ज़मीन पर। उसके बाद आपने जिसका भी vashikaran करना है, जिसको भी अपने कंट्रोल में करना है, उसकी एक फ़ोटो ले लेनी है, चाहे वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो हो, चाहे कोई बड़ी रंगीन फ़ोटो हो, आप कोई भी फ़ोटो ले सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके साथ ही आपने लेनी है एक मोली, एक लाल रंग का कपड़ा और थोड़ा सा सिंदूर और एक नींबू। अब आपने क्या करना है, फ़ोटो को जिसको भी आपने वश कर, वश में करना है उसकी फ़ोटो को सामने रख लीजिएगा। उसके बाद आपने नींबू पर सिंदूर लगाना है और सिंदूर से ही उस इंसान का नाम लिखना है जिसको आपने अपने कंट्रोल में करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद उस नींबू को काट कर आपने उस नींबू को उस फ़ोटो पर निचोड़ देना है। इसके साथ ही आपने क्या करना है, एक मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र है ओम अमुक वश्यम वश्यम कुरु स्वाहा। आपने अमुक के स्थान पर उस इंसान का नाम लेना है जिसे भी आपने अपने वश में करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, इन सभी सामग्री को, फ़ोटो को, सिंदूर को, जो भी बचा होगा सिंदूर होगा, उसके साथ ही नींबू को, आपने लाल कपड़े में रख देना है। मंत्र का जाप आपने लगातार करते रहना है। 108 बार कुल आपने इस मंत्र का जाप करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने मोली से इस कपड़े को बांध देना है। उसके बाद आपने सुबह उठते ही इस पोटली को आपने रात को सोते समय अपने सिरहाने के नीचे रखकर सो जाना है। सुबह उठते ही बिना कुछ खाए पिए नहाए धोए आपने किसी ऐसी जगह चले जाना है जहाँ बहता हुआ पानी हो, किसी नदी या समुद्र में जो भी आपके घर के पास हो, आपने इसको वहाँ पर जाकर बहाना है और इस मंत्र का आपने लगातार जाप करते रहना है उस समय भी। उसके बाद आपने घर वापस आ जाना है, लेकिन आपको एक बात का ख़ास ध्यान रखना है, आपने जब वापस घर आना है तो आपने पीछे मुड़कर बिल्कुल भी नहीं देखना है, नहीं तो ये टोटका आपके लिए कारगर सिद्ध नहीं होगा, ये नाकामयाब हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपने अपने मनचाहे व्यक्ति को अपने कंट्रोल में करना है, अपने वश में करना है और आप उनसे अपनी कोई भी बात आप मनवा सकते हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं हमारी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके और आपकी सभी प्रॉब्लम्स का आपको सोल्यूशन मिल सके। हमारे साथ लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर मिलेंगे आपको हमारी अगली वीडियो के साथ जिसमें आपकी ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन होगा। धन्यवाद दोस्तों।